Intermittent fasting को लेकर बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है, तो उसके जो कॉमन से सवाल है उसके बारे में बात करने वाले हैं। Intermittent fasting अच्छा है या कि, किसे नहीं करना चाहिए, जब आप ईटिंग विंडो में है तो क्या खाना चाहिए, और intermittent fasting से एक्चुअली weight loss कैसे होता है, फैट लॉस कैसे होता है, कैसे आपकी ओवरऑल health इंप्रूव होती है, ये सारी बातें हम इस पूरे podcast में समझने वाले हैं। This podcast is all about intermittent fasting, उसका पूरा फंडामेंटल आप समझ पाओगे। Welcome to holistic health with shivangi desai. अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं, ज़रूर उन लोगों के साथ शेयर कीजिएगा कि जो अपनी ओवरऑल health इंप्रूव करना चाहते हैं और जो वज़न कम करना चाहते हैं या intermittent fasting के बारे में जानना चाहते हैं। आप अगर स्पॉटिफाई, एप्पल podcast पे सुन रहे हो उसके बारे में भी लोगों को ज़रूर बताइएगा। Intermittent fasting का सबसे पहला बेसिक समझते हैं, वो है क्या। Intermittent fasting ईटिंग और फास्टिंग की एक साइकिल है, जिसमें एक्चुअली वो एक डाइट नहीं है बट वो एक ईटिंग पैटर्न है। वो आपको हेल्प कर सकता है सही वक्त पर खाना खाना और सही वक्त पे फास्ट करना, ताकि आपका बॉडी जो है वो एनर्जी के रूप में ग्लूकोज या ग्लाइकोजन का इस्तेमाल ना करे, बट वो फैट का इस्तेमाल करे, जिसकी वजह से आपका फैट लॉस आसानी से हो जाए और बहुत सारे मेटाबॉलिक इश्यूज जो होते हैं उससे हम दूर जाए। बेसिकली इसका कॉमन आइडिया ये है कि आप जो ओवरऑल कैलोरी इनटेक लेते हो पूरे दिन के दौरान वो कम हो जाए और वो भी सही वक्त पे, कोई स्पेसिफिक समय पे। अब हम पूरी बात करेंगे कि एग्जैक्टली ये कैसे वर्क करता है, बट उसके जो टॉप फायदे हैं उसमें नंबर वन फायदा है कि आप वज़न सही तरह से कम कर पाओगे। इसमें मसल लॉस नहीं बट फैट लॉस होता है अगर आप सही तरीके से करते हैं तो। आपका जो इंसुलिन रेजिस्टेंस या इंसुलिन इनसेंसिटिविटी होती है वो कम हो जाती है। उसके रिलेटेड जो जो इश्यूज है जैसे कि पीसीओडी है या ओबेसिटी या अगर किसी को टाइप टू डायबिटीज़ है, उसमें उनको काफ़ी रिलीफ मिलता है। जितने लोगों को बॉडी में इन्फ्लेमेशन है उनको ये हेल्प करता है। अगर किसी को भी कार्डियोवास्कुलर मेजर्स इंप्रूव करने हैं, अगेन दिस हेल्प्स। लॉन्जेविटी बढ़ाने के लिए, प्रमोट करने के लिए भी बहुत ज़्यादा I F intermittent fasting काम करता है। और ये आपकी मेटाबॉलिक health के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो अगर आपको बेली फैट लॉस करना है, अगर आपको कोई किस्म का कोलेस्ट्रॉल या हार्ट रिलेटेड इश्यू है, तो अगेन ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और जैसे उसके अलावा मैंने डायबिटीज़ वगैरह बताया जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम में आता है, उसमें भी ये हेल्प करता है। ये इवन आपके ब्रेन health को भी काफ़ी प्रमोट करता है, बूस्ट करता है, आपके फोकस, कंसंट्रेशन, मूड को एनहांस करना वगैरह वगैरह, इतने सारे इसके फ़ायदे हैं। अब एग्जैक्टली intermittent fasting कैसे काम करता है, सिंपल है। जब आप कोई भी किस्म का खाना खाते हो उसके अंदर का कार्ब्स, एग्जाम्पल आप रोटी, राइस, इवन सिंपली एप्पल खा रहे हो, उसके अंदर का जो कार्बोहाइड्रेट है वो कन्वर्ट होता है ग्लूकोज में, ब्लड स्ट्रीम में जाता है, वहाँ से इंसुलिन के माध्यम से आपके सेल तक और ऑर्गन तक पहुँचता है और वो आपको फिर एनर्जी प्रोवाइड करता है for whatever tasks you are doing.
अब जो बच गया एनर्जी, जो ग्लूकोज बचा, वो स्टोर होता है आपके लिवर में एज ग्लाइकोजन, और और भी ज़्यादा जो बच जाता है वो इवन आपके एडिपोज टिश्यूज़ में एज फैट स्टोर हो जाता है। अब आपका बॉडी का मैकेनिज्म ऐसा है कि नेक्स्ट टाइम जब आपको एनर्जी का इस्तेमाल करना है तो वो जो स्टोरेज है आपके लिवर में एज ग्लाइकोजन वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है और आप उसका एनर्जी में इस्तेमाल करते हो। जब आप फास्टिंग करते हो तो उसका मैजिकल फ़ायदा ये है कि क्योंकि आप एक थोड़ा लंबे समय तक फास्ट कर लेते हो, एक पर्टिकुलर समय तक फास्ट कर लेते हो, तो जब आपका बॉडी ग्लाइकोजन टू ग्लूकोज जो कन्वर्ट हुआ लिवर के द्वारा, वो जब आपने यूज़ कर लिया तो अब उसके पास एक ही रास्ता है एक फ्यूअल सोर्स का, and that is nothing but the fat in adipose tissues. तो क्या होगा, एडिपोज टिश्यूज़ में जो फैट है वो फ्री फैटी एसिड्स में कन्वर्ट होते हैं और लिवर में एडिशनल एडिशनल मेटाबॉलिक फ्यूल के रूप में वो कन्वर्ट होता है फर्दर, और वो आप एनर्जी के रूप में यूज़ करते हो। तो होगा क्या कि instead of burning just glucose glycogen, आपका बॉडी फैट बर्न करना शुरू कर देता है अगर एक लंबे समय तक आपने फास्ट किया तो। इसीलिए intermittent fasting में एक स्पेसिफिक विंडो होता है जिसे सिक्सटीन एट बोला जाता है, और ये कंसेप्ट भी इसीलिए बना कि क्यों सोलह घंटे, बिकॉज वो सोलह घंटे साइंटिफिकली प्रूवन है कि उस समय में आपका फैट बर्निंग सबसे ज़्यादा एफिशिएंटली होना चालू होना शुरू हो जाता है। तो एक तो हमने देखा कि आपका बॉडी का फैट बर्निंग एफिशिएंसी बढ़ेगा, बट जो एक दूसरा मेन फ़ायदा है दैट इज़ इंसुलिन इनसेंसिटिविटी को ओवरकम करने का ये बहुत अच्छा तरीका है। क्यों? देखो, आप जितनी बार खाना खाते हो उतनी बार जब ब्लड शुगर अप होता है उसे डाउन करने के लिए आपका बॉडी इंसुलिन पैनक्रियाज के माध्यम से प्रोड्यूस करता है, जिससे ब्लड शुगर ड्रॉप होता है। इसका मतलब ये हुआ, आप जब जब खाना खा रहे हो उसके बाद ब्लड शुगर तो स्पाइक या राइज होता है, बट साथ में इवन इंसुलिन भी स्पाइक या राइज होता है, डिपेंडिंग ऑन क्या आप खा रहे हो। तो जितनी बार आप खाना खाओगे उतनी बार ये इंसुलिन आपके you know आपके चार्ट में अगर आप देखोगे it will be like this. So अगर आप you know दिन में पांच बार खा रहे हो तो आपका ग्राफ कुछ इस तरह से होगा। मैंने दो बार या you know मेरे पार्टिसिपेंट्स के साथ भी एक एक्सपेरिमेंट किया हुआ है, सी जी एम आपने शायद सुना होगा, कंटिन्यूअस ग्लूकोज मॉनिटरिंग। तो उसमें एक you know graph दिखाया जाता है कि कितना आपका ब्लड शुगर स्पाइक होता है। सो इमेजिन कि आप जब जब खाना खाते हो तो ब्लड शुगर तो स्पाइक हो ही हो ही रहा है, बट साथ में इवन इंसुलिन भी उतना ही स्पाइक हो रहा है। तो the more meals you have in a day, the more insulin spikes you are going to have in a day, specially अगर आपने अनहेल्दी खाना खाया है। इसका मतलब मैं बिल्कुल भी ये नहीं बोल रही हूँ कि हर दो तीन घंटे पे जो बोलने का खाने का कंसेप्ट है वो गलत है, नॉट एट ऑल।
यहाँ पर क्रक्स ये है कि अगर आपको कोई स्पेसिफिक इश्यूज है बॉडी में और अगर आप अनहेल्दी खाना वो भी बार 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 खाते हो तो उससे जो वो इंसुलिन स्पाइक कॉन्स्टेंटली होते रहता है वो डैमेज करता है। बट जब आप फास्ट करते हो, इंटरमिटेंट फास्ट करते हो, तो होता ये है कि क्योंकि आप एग्जाम्पल पहले ब्रेकफास्ट खा रहे थे बट आपने अब ब्रेकफास्ट स्किप किया क्योंकि आप इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रहे हो, तो आपका जो एक मील का स्पाइक होने वाला था वो कम हो जाता है। दैट मीन्स आपके बॉडी को उतना रेस्ट मिल जाता है, इंसुलिन को उतना, पेनक्रियाज को उतना रेस्ट मिल जाता है। तो क्या होगा, जो बॉडी के टिश्यूज डिसेंसिटाइज हो चुके हैं वो वापस से थोड़ा थोड़ा बैलेंस में आना शुरू हो जाता है। इन शॉर्ट जो इंसुलिन इनसेंसिटिविटी है वो धीरे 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 कम होना शुरू हो जाती है। इन टर्न वो आपके डायबिटीज़ में बहुत हेल्प करता है। बट टाइप टू डायबिटीज़ में ज़रूर रिकमेंडेड है कि आप इंटरमिटेंट फास्टिंग कर सकते हैं। टाइप वन में इतना रिकमेंडेड नहीं है या डॉक्टर के सुपरविजन में करना ज़रूरी है। बट कैसे करना है मैं उसके ऊपर ज़रूर आती हूँ, बट हम थोड़े फंडामेंटल अभी समझ रहे हैं। तो ये दूसरी चीज़ है। तो इनडायरेक्टली इंसुलिन इनसेंसिटिविटी जब कम होगी और आपका डायबिटीज़ का रिस्क कम होगा, ओबेसिटी का रिस्क कम होगा और बहुत सारे और कॉम्प्लिकेशंस फ्यूचर के आप अवॉइड कर सकते हैं। ऑलरेडी है तो उसे रिलीफ उसमें आपको मिल सकता है। और एक तीसरी चीज़ जो इंटरमिटेंट फास्टिंग में होती है कि बिकॉज ये आपके ब्रेन के ऊपर भी डायरेक्टली वर्क करता है, तो आपका जो न्यूरोट्रोपिक फैक्टर्स होते हैं उसका प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग बहुत हेल्प करेगा, जिसकी वजह से जो न्यूरॉन्स है ब्रेन में उसके सर्वाइवल और ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। अब जनरली इंटरमिटेंट फास्टिंग ज़्यादातर लोगों के लिए सेफ होता है, बट मैं एक चीज़ ज़रूर बता दूं कि ये जो नाम है ना इंटरमिटेंट फास्टिंग, ये वेस्टर्नाइज्ड नाम है, बट ये कंसेप्ट ज़रूर हमारे भारत में सालों से यूज़ हो रहा है। ये तो सिर्फ क्या है कि वेस्टर्न में उन्होंने नाम दे दिया इंटरमिटेंट फास्टिंग, तो लोगों ने बहुत ज़्यादा सीरियसली लेना शुरू कर दिया। जस्ट लाइक योग, जब योगा बना वेस्टर्न कल्चर में जाके तो हमने उसको थोड़ा ज़्यादा सीरियसली लेना शुरू कर दिया। Just like that you know, नाम जो भी हो बट उसका कंसेप्ट मैं अभी समझाने की कोशिश कर रही हूँ। और हमें ये समझना है कि हमारी जो संस्कृति है भारत की वो इतनी रिच है कि ये सारे कंसेप्ट सालों से, सदियों से लिखे भी गए हैं, लोग फॉलो भी करते थे, बट कहीं ना कहीं हम जो वहाँ फॉलो होता है वो फिर यहाँ पर फॉलो करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि हम पहले नॉर्मली जब रात को यू नो सनसेट होता था हम खाना बंद कर देते थे, इनडायरेक्टली फास्ट हो जाता था क्योंकि पूरी रात आप वैसे भी खाना नहीं खाते थे, राइट। सो अब इंटरमिटेंट फास्टिंग किसे नहीं करना चाहिए, come to how exactly you should do intermittent fasting, but किसे नहीं करना है, जितने भी प्रेग्नेंट फीमेल्स है या ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन है उनको वो नहीं करना चाहिए। टाइप वन डायबिटीज़ है तो आप अवॉइड कर सकते हैं। अगर आप बच्चे हैं छोटे से, अवॉइड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हैवी वर्कआउट करना होता है, हैवी स्ट्रीनियस जॉब है तो आप अवॉइड कर सकते हैं। कभी-कभी कुछ फीमेल्स जो बहुत स्ट्रेसफुल जोन में रहते हैं, काम में रहते हैं, उनको अवॉइड करना चाहिए बिकॉज मैंने देखा हुआ है कि कुछ कुछ फीमेल्स को ये सूट नहीं करता, स्पेशली अगर सीवियर हार्मोनल इम्बैलेंस है तो। कुछ ईटिंग डिसऑर्डर है, नहीं करना चाहिए। कुछ मेडिकल इश्यू है, सर्टन मेडिकल इश्यू जिसमें डॉक्टर ने स्ट्रिक्टली मना किया है भूखे रहने से या स्पेसिफिक ऐसी कोई चीज़ों को फॉलो करने से नहीं करना चाहिए, या आप अंडर वेट हो अ, नहीं करना चाहिए। आपको हाइपोग्लाइसेमिया बहुत ज़्यादा होता है या अगर आप बहुत ज़्यादा यू नो ब्लड शुगर के इश्यूज़ यानी low blood sugar, low blood pressure के इश्यूज़ से सफ़र कर रहे हैं तो आपको नहीं करना चाहिए। और उसके अलावा अगर आप करो और आपका बॉडी थोड़ा वियर्ड रिएक्ट करता है, जहाँ पर आपको मज़ा नहीं आता बट बिकॉज आपको बोला है करना तो आप कर you know आप स्ट्रिक्टली करते हो, वो नहीं करना चाहिए। Always listen to your body. एक चीज़ सबके ऊपर अप्लाई नहीं होती है, but this is a general rule जो मैं सारी चीज़ें आपको बता रही हूँ। अब बात करते हैं एग्जैक्टली intermittent fasting कैसे करना। बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे कि ऑल्टरनेट डे फास्टिंग कुछ लोग करते हैं, उसमें सो एक दिन फास्ट करते हैं, एक दिन खाना खाते हैं। सो फास्टिंग और ईटिंग का एक एक दिन रखते हैं, विच इज़ डिफ़िकल्ट कुछ लोगों के लिए, ज़्यादातर लोगों के लिए। दूसरा एक तरीका फाइव टू का होता है, यानी पाँच दिन ईटिंग विंडो होता है, टू डेज फास्टिंग विंडो होता है। अ, कुछ लोग जो है वो इवन वन ओमैड जिसे बोलते हैं, वन मील अ डे कर, का कंसेप्ट फॉलो करते हैं। अगेन ये सारे कंसेप्ट में मैं इतना नहीं मानती हूँ, बहुत कम लोग होते हैं जिनको ये शायद सस्टेनेबली सूट करे। अ, मेरे एक्सपीरियंस में मैंने अभी तक मेरे कोई क्लाइंट को ये रेकमेंड नहीं किया है, ज़्यादातर लोगों को मैं मना करती हूँ because our body is meant to eat and move, right. तो बेटर कंसेप्ट कौन सा है जो ज़्यादातर लोग फॉलो कर सकते हैं? The concept is called eight sixteen eight window, sixteen eight, all right. अब सिक्सटीन एट क्या है? Sixteen hours of fasting and eight hours of eating, इसे कहा जाता है intermittent fasting टेक्निकली। बट मैं आपको ये भी बता दूँ कि इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप चौदह घंटे फास्ट करते हो तो आप कहीं गलत कर रहे हो, ten hours of eating window है तो आप कुछ गलत कर रहे हो, नॉट एट ऑल. स्लोली आप बिल्ड कर सकते हो। So I will tell you exactly कि कैसे आप स्लोली सिक्सटीन आवर्स तक जा सकते हैं। बट कुछ लोग जो है वो इवन एटीन आवर फास्टिंग और ट्वेंटी आवर फास्टिंग भी करते हैं। अब अगर आप शुरू कर रहे हैं तो पहले तो आप ये चेक कीजिए कि आपका जो last meal of the day है, लेट्स से आप नौ बजे खाते हैं रात को, फिर उसके बाद आपका नेक्स्ट मील कब होता है। तो नेक्स्ट मील जो काउंट करना है that has to be a calorie वाला मील। तो ऐसा मील जिसमें आपने लेट्स से सिर्फ पानी पिया, सिर्फ आपने आ, कोई you know green tea पी ली, तो उसे काउंट नहीं किया जाता है बिकॉज उसके अंदर कैलोरी होती नहीं है। बट आपका जो फर्स्ट मील जिसमें कैलोरी होता है वो हम काउंट करते हैं। तो जनरली लेट्स से आठ बजे आपने ब्रेकफास्ट किया, तो क्या हुआ रात को आठ नौ बजे आपने लास्ट मील लिया और फर्स्ट मील दिन का आपने लेट्स से आठ बजे ले लिया, ठीक है। इवन आपने सिंपल मसाला चाय ले ली जिसमें मिल्क और शुगर होता है, आपने छः बजे ले लिया, तो आप उतने घंटे काम काउंट करो। एग्जाम्पल नौ बजे आपने डिनर लिया, छः बजे आपने चाय पी ली, तो आपका ब्रेक ब्रेक जो फास्ट है वो ब्रेक हुआ है।
तो अब कितने घंटे हुए approximately? It is nine hours. अब अगर आपको कोई डायरेक्टली बोलता है कि नौ से सोलह घंटे पे तुरंत आ जाओ, तो आपके बॉडी को शॉक भी लगेगा। इट इज़ नॉट गुड कि आप सडनली मे बी सोलह घंटे पे चले जाओ, सस्टेनेबल नहीं होगा शायद। तो आप क्या कर सकते हो, you can slowly build up to ten hours. So नौ घंटे आप कर रहे थे, अब आप छः बजे के बदले चाय बजे, सात बजे जो है चाय ले रहे हो, छः के बदले आप सात बजे फर्स्ट मील ले रहे हो, तो it will be a ten hour of fasting. फिर धीरे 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 आप मे बी डिनर का टाइम थोड़ा प्रीपोन कर दीजिए, फिर ब्रेकफास्ट का टाइम थोड़ा सा पोस्टपोन कर दीजिए, एंड यू विल नोटिस कि सिक्सटीन आवर फिर ईजीली हो जाएगा। अब आइडियली इट इज़ रिकमेंडेड कि आपका last meal of the day जितना जल्दी ले सकते हो उतना ज़्यादा अच्छा है। सो एग्जाम्पल छः बजे सात बजे अगर आप लास्ट मील ले सकते हो, nothing like it. So around sunset आप लास्ट मील ले लीजिए, बहुत ज़्यादा लेट ना हो, स्पेशली सात आठ से ज़्यादा तो लेट बिल्कुल भी ना हो, ज़रा देखिएगा, हर एक बॉडी डिफरेंट होता है, तो आप चेक कीजिए कि आपको कौन सी चीज़ सूट करती है, but this is a again general rule. और जो नेक्स्ट मील है, so let's say for example ideal is कि आप सात बजे डिनर ले लीजिए, दस बजे ग्यारह बजे आप सोते हैं तो तीन चार घंटे का गैप हुआ आपके डिनर और आपके सोने के बीच में, which is very good. Next meal जो आपका होगा वो अगर आप सात बजे डिनर लेते हो तो आप नेक्स्ट मील जो है नेक्स्ट सुबह ग्यारह बजे ले सकते हो, which can be your breakfast और लंच। अगर वो मुश्किल लगता है तो मे बी आप आठ बजे लास्ट मील ले लीजिए, विच इज़ योर डिनर, और मे बी दस बजे आप अपना नेक्स्ट मील ले सकते, I mean your first meal of the day which is your breakfast आप ले सकते हो, तो अगेन वो ईजी हो जाएगा। सो आठ बजे का डिनर, दस बजे का ब्रेकफास्ट, चौदह घंटे का फास्ट एनीवे हो गया, राइट? तो आप देखिए आपके बॉडी को अगेन क्या सूट करता है, and this is what you can follow. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि आपको जब फास्ट करना है तो उसमें क्या खाना और ईटिंग विंडो जो आठ घंटे का या दस घंटे का होता है उसमें क्या खाना। तो आपका जो फास्टिंग का समय है उसमें पानी डेफिनेटली आप पीजिए, कभी भी भूलिए नहीं। कभी-कभी हाँ ड्राई फास्टिंग का एक कंसेप्ट होता है, that is a completely different concept, but यहाँ पर intermittent fasting में ज़रूर हाइड्रेशन ज़रूरी है, तो रेगुलर बेसिस से आप पानी पीते रह सकते हैं। दूसरा, ऐसा कोई भी non caloric beverage, healthy beverage आप ले सकते हो। बेसिकली उसमें कैलोरी नहीं होनी चाहिए, जैसे कि कुछ लोग ग्रीन टी, ब्लैक कॉफ़ी वगैरह वगैरह लेते हैं या स्पार्कलिंग वाटर या ऐसी कोई चीज़ ले लेते हैं, विच इज़ ओके अगर आपके बॉडी को सूट करता है। बट मैं फिर भी रेकमेंड करती हूँ कि ब्लैक कॉफ़ी शायद सबको सूट ना करे। मैं पर्सनली जब intermittent fasting करती हूँ ब्लैक कॉफ़ी अवॉइड करती हूँ, बिकॉज उसकी वजह से थोड़ा गट डिसबायोसिस क्रिएट हो सकता है फॉर मोस्ट पीपल।
Green tea still better than black coffee. और अगर आप सिर्फ पानी पे रह सकते हैं, नथिंग लाइक इट। या इवन बेटर है कि कॉफ़ी जो है ना, कॉफ़ी या टी है जैसी चीज़ें जो आप ले रहे हो, वो थोड़ी एपेटाइट सप्रेसेंट के रूप में काम करती है, तो आपको भूख कम लगेगी ड्यूरिंग द fasting phase, इसीलिए लोग उसे प्रेफर करते हैं। पर लेट्स से वो नहीं लेना है तो आप मे बी कुछ हर्बल टी ले सकते हो। Okay, so these are some of the options. Eating window में आप क्या ले सकते हो? ईटिंग विंडो में बहुत सारे लोग सबसे बड़ी गलती करते हैं ओवर ईटिंग। हमारा बॉडी क्योंकि एक फास्ट के समय से गुजरा है, तो तुरंत जब आप फास्ट को ब्रेक करते हो, बहुत ज़्यादा हैवी अपने बॉडी में डाल देना सबसे बड़ी गलती होगी। या ड्यूरिंग एट और टेन आवर्स ऑफ विंडो बहुत हैवी डाल देना अगेन बहुत बड़ी गलती होगी। सो वो नहीं करना है। You know just be away from over eating for sure. और पहला मील जो आपका है वो लाइट अगर आप रख सकते हो, like a fruit, like you know maybe fruit and dry fruit, ऐसा कुछ अगर आप ले सकते हो, नथिंग लाइक इट। और पूरा जो ईटिंग विंडो है उसमें रिमेंबर वो न्यूट्रिशियस मील होना चाहिए। So it should have vegetables, fruits, protein, good source of protein होना चाहिए। You know vegetables जितने आप ऐड कर सकते हैं in any form that will be great. Healthy fats आप जितना ऐड कर सकते हो and good source of carbs. तो देखिए कि वो न्यूट्रिशियस हो। ऑल राइट, उसी के साथ साथ लोगों को कॉमन सवाल ये रहता है कि क्या मुझे एक्सरसाइज करनी चाहिए ड्यूरिंग intermittent fasting, और intermittent fasting को कितने दिन करना चाहिए? आइडियली ये ऐसी चीज़ है ना कि जो आप लाइफ लॉन्ग कर सकते हो अगर आपके बॉडी को सूट होता है तो। अगर मैं मेरी बात करूं, कुछ सालों पहले मेरा बॉडी ऐसा था कि जहां पर मैंने you know vegan diet को फॉलो किया था for a few months, quite a long time, और तब मैंने intermittent fasting की कोशिश करी थी। It did not work on my body, फिर मैंने वो छोड़ दिया। मैं यहाँ पर किसी को you know vegan के अगेंस्ट भी नहीं बोलना चाहती, उसके फेवर uh, में भी नहीं बोलना चाहती, बिकॉज कोई भी किस्म का डाइट जो है वो स्पेसिफिक कंडीशन और स्पेसिफिक टाइम स्लॉट के लिए ही होता है एज पर मी। तो वीगन कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छा है और उन लोगों के लिए स्पेसिफिक समय में अच्छा है। जब बॉडी का गोल बदल जाता है, बॉडी की कंडीशन बदल जाती है, तो सेम इंसान को जिनको वीगन अच्छा लग रहा था, बॉडी में रिजल्ट दे रहा था, वो नेक्स्ट टाइम शायद रिजल्ट ना भी दे। ऑलराइट, सो मुझे पहले वर्क नहीं कर रहा था intermittent fasting बिल्कुल भी, बट आज ऐसा जोन है जहाँ पर मुझे intermittent fasting एवरी डे मैं अगर करूँ तो भी मुझे वो रिजल्ट दे रहा है। Alright, so how long to follow it, it depends कि आपका बॉडी कैसे उसके साथ रिएक्ट कर रहा है और आपकी कंडीशन कैसी है। लेट्स से अचानक से कोई ऐसी स्ट्रेसफुल इवेंट हमारी लाइफ में हो जाती है, तब intermittent fasting वर्क नहीं करेगा इन मोस्ट केसेस, राइट।
कभी ऐसा जोन आ जाता है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा हैवी वर्कआउट का समय है और मे बी आपको करना है, maybe intermittent fasting might not work. So exercise करनी या नहीं करनी, बहुत हैवी अवॉइड कीजिए। अगर आपका काम बॉडी बिल्डिंग का है, अगर आपका काम है बहुत सीवियर मसल बिल्ड करने का, you know आपने गोल रखा हुआ है, तो intermittent fasting should be avoided. But common लोगों के लिए ज़रूरी है कि आप बिना एक्सरसाइज intermittent fasting मत करिए, बिकॉज लोगों को ऐसा लगता है क्योंकि मैं तो फास्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ तो मुझे तो मूवमेंट कम कर देना चाहिए। नहीं, एक्चुअली आपको मॉडरेट एक्सरसाइज ज़रूर इंक्लूड करनी चाहिए। अब आप कहोगे कि मेरा तो मॉर्निंग में वर्कआउट होता है तो फिर मुझे अगर खाना नहीं है तो क्या मैं फास्टेड वर्कआउट कर सकती हूँ या कर सकता हूँ? Then the answer is yes, आप कर सकते हो, but again bio individuality works, हमारा बॉडी यूनिक है। देखिए, कुछ लोगों को फास्टेड वर्कआउट ज़्यादा यू नो एफिशिएंट लगता है, कुछ लोगों को हेडेक हो जाता है। तो अगर हेडेक होता है या तो एक्सरसाइज का टाइम चेंज कीजिए या तो आपके विंडो को चेंज कर दीजिए, फास्टिंग विंडो को। ऑलराइट, बट क्या आप एक्सरसाइज कर सकते हैं? येस कर सकते हैं। हैवी कर सकते हैं? नहीं। मॉडरेट कर सकते हैं। और अगर आपको बॉडी में वियर्ड फीलिंग आ रहा है, नेगेटिव साइड इफेक्ट आ रही है, तो आप फास्टिंग का जो जोन है और जो इंटेंसिटी है उसे कम कर दीजिए, टाइमिंग कम कर दीजिए। सो, हमने intermittent fasting के बारे में काफ़ी बात कर ली। आई होप कि आपको क्लैरिटी मिली होगी और अगर आप फॉलो करना चाहते हैं आपको काफ़ी अच्छा गाइडलाइन मिला होगा। बट रिमेंबर, फिर से मैं बता रही हूँ, कोई भी चीज़ को फॉलो करने से पहले हमेशा याद रखिए आपका बॉडी यूनिक है, तो उसे as a laboratory you know देखिए। It's the biggest lab that you have right with you. Experiment कीजिए, देखिए आपका बॉडी जब कुछ नई चीज़ ट्राई कर रहा है तो कैसे रिएक्ट कर रहा है। एवरीथिंग इज़ अ फीडबैक और आपको पता चल रहा है क्योंकि मेरा मूड अच्छा हो रहा है, ग्रेट कीजिए। अगर आपको उससे स्ट्रेस आ रहा है, मे बी वो आपके लिए अच्छा नहीं है। ट्राई कीजिए और फिर मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसा रहा आपका अनुभव, या आपका पास्ट में कोई अनुभव है या करंटली आप intermittent fasting कर रहे हो तो आपका अनुभव ज़रूर कमेंट में लिखिए ताकि लोग उसे पढ़कर कुछ इंस्पिरेशन पा सके। बिकॉज रिमेंबर, आप जब शेयर करते हो तो आपके अनुभव से बहुत सारे लोग हैं जो इंस्पायर हो सकते हैं। आई होप ये podcast आपको हेल्प किया है। If you feel this has helped you, let me know in the comment कि कैसा लगा। साथ में fit bharat mission को अब तक अब अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो, बेल बटन को क्लिक ना किया हो, अभी कर लीजिएगा। एप्पल podcast, स्पॉटिफाई के ऊपर इसे अगर आप सुन रहे हैं, लोगों को उसके बारे में ज़रूर बताइए। एंड उसी के साथ साथ ऐसे ही अलग अलग टॉपिक के ऊपर बेहतरीन podcast सुनने के लिए सुनते रहिए fit Bharat का holistic health with Shivangi Desai. Let me know in the comment also what else you would like to know जिसके ऊपर मैं podcast बनाऊं। और अगर आप यूट्यूब पे इसे देख रहे हैं, make sure that you share it with others. तब तक याद रखिए, अगर health है तो सब है।